हमारे साथ जूरे रहने के लिए ग्यान ट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल आइकन को दबाना मत भूलिए क्या आप भी WhatsApp पे ब्लू टिक को हाईड करना चाहते हैं? क्या आप जाना चाहते हैं कि हम WhatsApp पे ब्लू टिक को कैसे छुपा सकते हैं? तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए, Hello, Namaste, में नाम है Sanoj, तो चले इसे देखने के लिए चलते हैं हम अपने फोन पे. सो यहाँ पर अब हम अपने फॉन पर हैं और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हम WhatsApp से Blue Tick जह है उसे कैसे हटा सकते हैं जो भी यहाँ पर Double Blue Tick आ जाता है उसे हम कैसे hide कर सकते हैं कैसे चुपा सकते हैं तो यहाँ पर सबस्पेहले तो आप अपने फोन में WhatsApp को open कर लिजिए, यहां पर मैंने WhatsApp open किया हुआ है, यहां पर मैं एक contact से पहले आपको message भेज के दिखाऊंगा कि किस तरह से अभी मेरा फिलहाल so हो रहा है, तो यहां पर मैं एक दूसरा WhatsApp अपना खोलता हूं और उससे message करके आपको दिखाता हूं, तो यह मैंन देख लिया है, अब यहां पर blue tick जो है वो आ गया होगा, देख सकते हैं यहां पर blue tick आ गया है, तो इसी blue tick को हम जो है यहां पर छुपाने वाले हैं कि यहां पर blue tick जो है वो show ना करे, किसी को पता नहीं चलेगा कि आपने उनका message देख लिया है, watch कर लिया है, तो इसके आपको एक छोटा सा setting apply करना होगा चलिए इसके लिए सबसे पहले तो मैं WhatsApp पर जाता हूँ और यहां पर हमें एक छोटा सा setting apply करना होगा उसके बाद हमारा blue tick जो है वो hide होना शुरू हो जाएगा इसके लिए क्या करना है right hand side में आपको यहां से पहले तो आप यहां से back आ जाईए और chats पे आ जाईए उसके बाद right hand side में उपर में three dot पे click करना है then settings पे जाईए then privacy पे जाना है और यहां पे आपको दिखाई देगा read receipts देख सकते हैं तो यहां पे आपको इसे off करदेना है by default यहां पी यह और यहां पो करने के बाद यहां से back आ जाये बैक आ जाना है और अब यहां पे मैं मैसेज आपको करके दिखाता हूँ कि blue tick so होता है या नहीं चलिए वापीस से message करते हैं तो यह मैंने WhatsApp खोला दूसरा वाला और यहां पे उसी chat में message करते हैं यहां पे मैंने message कर दिया है देख सकते हैं double tick यहां पे आ चुका है इसमें blue tick जो है वो नहीं आया देख सकते हैं इसमें blue tick नहीं आया है इसका मतलब इनको पता नहीं चलेगा कि हमने वहां पे message को देख लिया है तो इस तरह से आप भी WhatsApp से blue tick को hide कर सकते हैं छुपा सकते हैं